नमस्कार किसान भाईयों क्रशिफाई के मंडी भाव अपडेट में आपका स्वागत है मैं हूँ राशी आपके साथ आए देखते हैं उत्तर प्रदेश की अलग-अलग मंडियों में फस्रों के क्या दाम रहे तो शुरुआत हम करेंगे लखनों की मंडी के साथ जहां पर चा चावल के दाम 2720 रुपे गेहूं के दाम 2210 और जो के दाम 267 रुपे रहे तो वहें प्रयाग राच की मंडी में चावल के दाम 3600 रुपे पिली मक्का के दाम 2300 रुपे गेहूं के दाम 2400 और जो के दाम 2960 रुपे रहे तो इसी तरह जहासी की मंडी में चावल के दाम 2490 र रुपे रहे जोनपूर की मंडी की बात करें तो यहां पर चावल के दाम 265 पीली मक्का के दाम 250 और गेहूं के दाम 250 रुपे रहे तो वहीं आब बात कर लेते हैं कानपूर की मंडी की जहां पर चावल के दाम 26270 रुपे रहे लाल जुआर के दाम 2815 रुपे रहे देशी बा पर आयुद्या की मंडी की बात करें तो यहाँ पर चावल के दाम अर्थाइस तो और गेहुं के दाम तेइस सो रुपे रहे आखरा के मंडी में चावल के दाम 2820 रुपे रहे इसके अलावा बाजरा संकर के दाम 2010 रुपे रहे तो वहीं पीली मक्का के दाम 210, गेहों के दाम 2110 और जो के दाम मंडी में 2610 रुपे रहे अब बात कर लेते हैं दलहन फसलूगी जहाँ पर इटावा की मंडी में काली उरत के दाम 11,300 रुपे रहे इसके लावा हरी मुंग के दाम 8,500 रुपे रहे छोटे चने के दाम 53,000 रुपे रहे चने की दाल के दाम 58,000 रुपे रहे हरी मुंग के दाम 6400 रुपे और सफेद मटा के दाम 5600 रुपे रहे मुरादाबाद की मंडी में काली उरत के दाम 9000 रुपे रहे छोटे चने के दाम 5830 रुपे चने की डाल के दाम 6820 रुपे रहे इसके अलावा मेनपुरी की मंडी में काली उरत के दाम 9,225 रुपे रहे तो वहीं छोटे चने के दाहम 520, अरहर के दाम 6550 और अरहर दाल के दाम 9,660 रुपे रहे अब बात कर लेते हैं कि आखिर तिलहन फसलों के क्या कुछ भाव मंडियों में रहे तो बरेली की मंडी में काली सरसो के भाव 6,450 रुपे रहे इसके अलावा सरसो तेल के भाव 15,225 रुपे रहे तो वहीं प्रियागराज की मंडी की बात करें तो यहाँ पर काली सरसो के सर्सओ के भाव यहांपर 15,5 ya पांचासो रुपे रहे इसके अलावा सर्सओ खली के भाव 32 और अल्सी छोटे दाने के भाव अठन सो रुपे रहे ललतपुर की मंडी में छोटी मुंफली के भाव 50280 रुपे रहे तो वहीं सफे तरल के भाव 9580, काली सरसो के भाव 6,380 रुपे रहे, सरसो का तेल के भाव 15,650 और सरसो खली के भाव 2,900 रुपे रहे तो किसान भाईयों ये रहा आज का उत्तर प्रदेश कामंडी भाव अपडेट क्रशी से जुड़ी और भी खबरों की अपडेट्स के लिए आप बने रहें क्रशी फाई के साथ धन्यवाद